हेलो एवरीबॉडी, आज हम NCERT के क्लास सेवेंथ इंग्लिश का chapter number eight fire friends and foe के शॉर्ट क्वेश्चंस और लॉन्ग आंसर क्वेश्चन करेंगे। तो बच्चों, फायर फ्रेंड्स एंड फो का मतलब क्या है? तो फायर यानी कि आग, फ्रेंड यानी कि दोस्त और फो यानी कि दुश्मन। तो आग जो है वो मनुष्य की दोस्त भी हो सकती है और अगर हमने उसका सही उपयोग नहीं किया तो वो दुश्मन भी बन सकती है। ठीक है, अब शुरू करते हैं वेरी शॉर्ट आंसर से। Question number one, why the early man was afraid of fire. यहाँ पे अर्ली मैन किसको बोला जा रहा है बच्चों? जो आदि मानव थे, जिनको जब आग उन्होंने देखी तक भी नहीं थी, जब इसकी शुरुआत भी नहीं थी, उस समय वो जो आदि मानव थे वो आग से क्यों डरते थे? The early man might have seen volcanoes और lightning before he started using fire and was hence knew it was dangerous and powerful, so he was scared of fire. तो इसमें ये क्या कहना चाह रहे हैं कि जो आदि मानव थे, जो अर्ली मैन थे, उन्होंने शायद जो वोल्केनोज होते हैं, ज्वालामुखी होते हैं जो, और लाइटनिंग जो बिजली कड़कती है, जब बादल टकराते हैं तो बिजली कड़कती है ना, वो सब देखा हुआ था और उसको देख के उन्हें फायर से डर लगता था कि जैसे ये सब चीज़ें इतनी विशाल हैं और ख़तरनाक हैं, वैसे ही जो आग है वो भी बहुत ख़तरनाक हो सकती है। तो इसीलिए आदि मानव आग आग से डरते थे। Question number two, give some examples of fuel. तो बच्चों, फ्यूल हम अपनी रोज़मर्रा की ज़िंदगी में यूज़ करते हैं, वो क्या क्या होता है? वुड, अब जैसे हम चूल्हे पे रोटी बनाते हैं तो हम नीचे लकड़ी लगाते हैं, तो वो क्या हो गया आपका फ्यूल हो गया। कोल, जब पहले ज़माने में जो ट्रेन्स चलती थी तो वो कोल की मदद से चलती थी, कोयले की मदद से, तो वो भी एक फ्यूल है। फिर कुकिंग गैस, जो हमारे आज गैस सिलेंडर्स हैं जिनको यूज़ करके हम खाना बनाते हैं, उसे हम बोलते हैं कुकिंग गैस। पेट्रोल, जो जिससे हमारी जो गाड़ियां हैं वो सब चलती हैं, उसमें हम पेट्रोल को यूज़ करते हैं। तो ये सब क्या है, फ्यूल्स के एग्जाम्पल हैं। अब क्वेश्चन नंबर थ्री देखो, why a newspaper और stick lying in the open does not catch fire on its own. तो ये बोल रहा है कि जैसे आ, खुले में जैसे अखबार पड़े रहते हैं या कोई पेपर पड़ा रहता है या फिर जो पेड़ लगे हुए हैं या लकड़ी पड़ी रहती है, तो उनमें अपने आप आग क्यों नहीं लगती? तो बच्चों इसका आंसर सुनो, a fuel in presence of oxygen alone can not start burning. तो ये क्या बोल रहा है कि जब कोई चीज़ खुले में पड़ी होती है ऑक्सीजन की प्रेजेंस में, ठीक है, उस समय उसमें आग नहीं लग सकती। तो आग लगने के लिए बच्चों सी ओ टू यानी कि कार्बन डाइऑक्साइड का होना, उसकी प्रेजेंस होना बहुत ज़रूरी है, ठीक है। Heat is required for a fuel to catch fire. एक किसी भी फ्यूल को आग लगाने के लिए हमें हीट की ज़रूरत पड़ती है, पड़ती है ना। अगर हमें लकड़ी में आग लगाने है तो हमें, अ, जो आग है उसकी हीट की, उसकी बहुत ज़रूरत पड़ती है, तभी उसमें आग लगता है। सो, यही एक रीज़न है, that is the reason why a newspaper और stick lying in the open doesn't catch fire. Fourth question देखो, why gaps are left between building during construction. जब हम बिल्डिंग्स बनाते हैं कोई भी, या फिर हम घर बनाते हैं समझिए, तो उनके बीच में हम गैप्स रखते हैं। हम बिल्कुल सटा सटा के घर नहीं बनाते, थोड़ा गैप्स रखते हैं। जो बड़ी बड़ी बिल्डिंग्स होती है समझिए, जो आप जैसे ऑफिसेज होते हैं, बहुत बड़े बड़े ऑफिसेज होते हैं, तो उसमें बिल्डिंग्स में गैप रखते हैं। तो वो गैप क्यों रखते हैं? आग लगने के डर से, ठीक है। अब देखो इसका आंसर पढ़ो। Uh, gaps are left between buildings during construction to reduce the risk of fire, ताकि आग का मतलब, अ, डर ना लगे। क्योंकि अगर हम बिल्डिंग सटा सटा के बना देंगे, एक के बाद एक बिना गैप के बना देंगे, तो उससे क्या होगा, अगर एक बिल्डिंग में आग लग रही है तो उससे दूसरी बिल्डिंग में भी जाने के चांसेस हैं और पूरी जगह फैलने के चांसेस हैं। तो इसी रीज़न की वजह, वजह से हम जो बड़ी-बड़ी बिल्डिंग्स हैं वो हम बिल्कुल, अ, एक के बाद एक नहीं बनाते, थोड़ा गैप रखते हैं ताकि, अ, आग लगने का रिस्क बहुत कम हो। तो क्वेश्चन फिफ्थ देखो, how the discovery of fire has helped the mankind. तो अभी बोल रहा है कि जो हमारी जो मनुष्य जाति है उसको आग के जो डिस्कवरी हुई है, जब इसका, जब ये आग का पता चला था हमारे आदि मानवों को कि ये भी एक चीज़ है जिससे हम खाना बना सकते हैं या उपयोग में ला सकते हैं, तो ये कब हुई और कैसे हुई। तो discovery of fire has in, इसने क्या मदद की? Discovery of fire has help the early man to cope up with nature, it also help them adopt a settle mode of life. तो एक, अ, सेटल लाइफ जीने के लिए, मतलब अपनी दिनचर्या को आसान बनाने के लिए, पहले वो क्या पत्थर से रगड़ के करते थे, जब उनको पता चला शुरू में कि वो आपस में पत्थर को ऐसे ऐसे गर्म करके, अ, रगड़ते थे ताकि आग लग सके, जिसकी वजह से वो अपना खाना बना लेते थे, अपना, अ, और बाकी काम कर लेते थे। तो उससे उनकी लाइफ जो है, उनकी जो, अ, ज़िंदगी है वो और थोड़ी आसान हो गई। अब हमने वेरी शॉर्ट क्वेश्चंस कर लिए, अब हम करेंगे short answer type question. How fire is a good servant. तो जो फायर है, जो आग है, वो एक अच्छी मतलब मददगार चीज़ क्यों है, कैसे है? Fire is a good servant. When kept under control, fire helps us do many things. Of course, अब आप सब ये जानते हैं कि फायर अगर हम उसका सही से इस्तेमाल नहीं कर रहे हैं तो वो बहुत डेंजरस भी हो सकती है।
तो अगर हम उसको अंडर कंट्रोल यानी कि बहुत ही ध्यान से उसका इस्तेमाल कर रहे हैं तो वो बहुत चीज़ों में हमारी मदद करती है। In most of our home we cook our food on fire. ये सब तो सभी जानते हैं कि जो हमारा खाना बनता है, जिससे हम अपना पेट भरते हैं, वो आग की मदद से ही बनता है। We use fire to keep us warm during extreme winters. जब सर्दियाँ हो जाती है तो हम हीटर्स लगाते हैं ना, तो उसमें भी हम आग का इस्तेमाल करते हैं गर्मी के लिए। It also use in generating electricity. और हम Fire का, हम आग का इलेक्ट्रिसिटी जो पावर आती है हमारे घर पे, उसको प्रोड्यूस करने के लिए भी यूज़ करते हैं। सेकेंड क्वेश्चन देखो, before fire brigades were set out, how people tried to put our fire. Before fire brigades were set out, how people try to put out fire. जब ये जब Fire ब्रिगेड्स, Fire ब्रिगेड्स यानी कि अगर कहीं किसी प्लेस पे आग लग जाए, किसी जगह पे आग लग जाए, तो हम Fire ब्रिगेड को कॉल करते हैं आग बुझाने के लिए। तो पहले समय में जब Fire ब्रिगेड नहीं होती थी तब लोग आग कैसे बुझाते थे? Before the fire brigade came into the picture, people used to distinguish fire forming human chains. Everyone was a fireman in the scenario. जब Fire ब्रिगेड शुरू नहीं हुई थी तब जो लोग हैं वो एकजुट मिलके जो है आग को बुझाने की मदद जो सहायता करते थे। People use to pass bucket filling with water from a pond. वो क्या करते थे, एक अगर कोई आसपास पॉन्ड है जहाँ पे थोड़ा सा पानी होता है, जैसे कि जोहड़ होते हैं गाँव में, तो उसमें से वो पानी भरते थे और एक दूसरे को बाल्टियाँ पास करते रहते थे। तो वो एक चेन बना लेते थे, लोग अपनी एक चेन बना लेते थे। एक आदमी भरता था, फिर वो आगे पास करता था, फिर ऐसे ऐसे करके वो लोग एक जुट बना लेते थे और पानी एक जोड़ में से निकालेगा, एक आगे पास करेगा, उससे करके उस जहाँ पे आग लगी है वहाँ पर पानी डाला जाता था। और वेल थ्रू ईच अदर, या फिर जो गाँव में जो कुएँ होते थे उनमें से। And the person at the extreme end use to pour, और जो आदमी जो लास्ट में खड़ा होता था आग बुझाने के लिए, वो उस पानी को उस आग पर फेंक देता था बुझाने के लिए। ठीक है, क्वेश्चन नंबर थ्री देखिए, how have we learn to control fire. हमने Fire को कंट्रोल करना कैसे सीखा? ठीक है, तो ये क्या बोल रहा है, every year we spend millions of rupees for fighting fire. हम हर साल, हम हर साल मतलब लाखों रुपए खर्च करते हैं आग से बचने के लिए। We spend even large sum of money to find out ways to prevent fire from happening and going out of control. हम मतलब बहुत सारा पैसा इसलिए भी खर्च कर सक करते हैं हर साल तरकीबें जानने के लिए, सीखने के लिए कि कैसे हम एक फायर सिचुएशन को कंट्रोल कर सकते हैं, ठीक है, या फिर उसको होने से भी रोक सकते हैं, ठीक है। In the process we have learn to control fire and use it for our betterment. और इसी प्रोसेस में हमने सीखा कि हमें फायर कैसे कंट्रोल करनी है और हमें उसे अपनी भलाई के लिए कैसे इस्तेमाल करना है। तो देखो बच्चों, अब लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन आ गया। पहला क्वेश्चन है, explain with an example how can you put out fire by cutting the supply of oxygen. So देखो, oxygen is one of the three elements essential for causing fire. If we can disrupt the supply of oxygen then we can put off the fire. तो अभी ये क्वेश्चन में क्या पूछा है बच्चों, इसमें पूछा है कि एक एग्जाम्पल दो कि कैसे हम ऑक्सीजन की सप्लाई बंद करके एक किसी भी चीज़ में, समझ लो एक लकड़ी की है तो उस चीज़ में हम आग कैसे लगा सकते हैं। तो बच्चों मैंने आपको बताया था अभी कि कभी भी ऑक्सीजन की प्रेजेंस में आग नहीं लगती, आग तभी लगेगी जब सी ओ टू यानी कि कार्बन डाइऑक्साइड प्रेजेंट होगा। तो अब वो कैसे हो सकता है, वो पूछ रहा है कि हम ऑक्सीजन की सप्लाई कैसे बंद करें कि हमारी जो चीज़ है, जो हमारी लकड़ी है, उसमें आग लग जाए। तो this can be applied in case of small fires. If we throw a damp blanket और a sack over the fire, it cuts off the supply of oxygen and the fire is immediately put off. अगर हम किसी भी जलती हुई चीज़ पे सैंड या तो हम रेत डाल सकते हैं या फिर हम एक ब्लैंकेट डाल दें जिसकी मदद से जो ऑक्सीजन की सप्लाई है वो बंद हो जाए और जो आपकी फायर है वो एकदम से पुट ऑफ हो जाए, ठीक है। Question number two, why we can not use water to put out some fire. कहीं चीज़ों में हम आग लगी हुई जगह पर पानी नहीं डाल सकते, कुछ चीज़ों में डाल सकते हैं और कुछ चीज़ों में नहीं डाल सकते। तो वो पूछ रहा है कि ऐसे मतलब कहीं चीज़ों में हम पानी क्यों नहीं डाल सकते। तो इसका आंसर देखो, we can not use water in case of oil and electric fires. जब इलेक्ट्रिक फायर्स क्या होते हैं, जैसे ट्रांसफार्मर में आग लग जाना है ना, जो हमारा बिजली का खंभा होता है उसमें आग लग जाना, या फिर आ, कहीं जहाँ पे ऑयल्स हैं, जैसे तेल की फैक्ट्री है समझ लो, वहाँ पे आग लग गई तो हम वहाँ पे पानी से क्यों नहीं बुझा सकते। Oil floats over water and thus oil fires can not be extinguished using water. तो बच्चों आपको पता होगा या आपने कभी करके भी देखा होगा कि अगर आप तेल में कभी पानी की बूंद डालते हो तो वो उसमें मिक्स नहीं होता, वो उस तेल उसके ऊपर आ जाता है। तो यही रीज़न है कि अगर हम तेल के ऊपर पानी यूज़ करेंगे तो वो आग कभी नहीं बुझेगी, क्योंकि तेल जो है वो पानी के साथ मिक्स ही नहीं होता और जिसकी वजह से वो बुझ भी नहीं सकता। Water flows on and it has the risk of spreading the fire along.
और ऐसे केसेस में पानी जो है वो बहता है और वो बहने से फायर को बढ़ा सकता है कम करने के बजाय। तो in case of electric fires water can not be used as an extinguisher, it being a good conductor of electricity puts the light of the man spraying it in danger. तो ये बात तो हो गई ऑयल फैक्ट्रीज की या कहीं पे ऑयल में आग लगी है तो। अब अगर इलेक्ट्रिक फायर्स यानी कि ट्रांसफार्मर में या कहीं इलेक्ट्रिक डिपार्टमेंट में कहीं आग लग गई तो हम पानी से क्यों नहीं बुझाते? क्योंकि बच्चों जो पानी होता है ना वो इलेक्ट्रिसिटी का गुड कंडक्टर होता है, वो इलेक्ट्रिसिटी में हेल्प करता है, ठीक है। तो अगर हम ऐसी जगह पे पानी डालेंगे जहाँ पे इलेक्ट्रिसिटी है, तो ऐसी जगह के अगर हम पानी डालेंगे तो जो बंदा डाल रहा है वो डेंजर में है और उसको करंट लग के उसकी मौत भी हो सकती है। तो ये बात ध्यान रखो, दो चीज़ें, ऑयल और पानी मिक्स नहीं होता, इसीलिए हम ऑयल को बुझाने के लिए पानी का यूज़ नहीं करते। और जब इलेक्ट्रिक फायर्स लगती हैं यानी कि कहीं पे इलेक्ट्रिसिटी जैसे टावर्स में या फिर जो पोल्स होते हैं, हमारे खंभे होते हैं, तारों के खंभे होते हैं घर के बाहर, उनमें भी हम पानी कभी नहीं डालते क्योंकि जो पानी है वो गुड कंडक्टर ऑफ इलेक्ट्रिसिटी होता है और वो इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस करता है, जिसकी वजह से जो बंदा उस आग को बुझाने की कोशिश कर रहा है पानी के मदद से, उसको करंट लग सकता है और उसकी मौत हो सकती है। तो बच्चों ये आपके very short answer, short answer और लॉन्ग आंसर हो चुके हैं chapter number eight fire friends and foe. बहुत इंटरेस्टिंग चैप्टर है बच्चों और बहुत इन्फॉर्मेटिव है, आपको बहुत नॉलेज मिलेगी इस चैप्टर को पढ़ने से। और मैं आशा करती हूँ आपको ये सारे क्वेश्चन आंसर्स अच्छी तरह समझ में आए होंगे। इनको प्रैक्टिस करना और लिख कर देखना, ठीक है। चलो मिलते हैं हमारी अगली वीडियो में। Bye bye.